आज हम आपके साथ शेयर करने वाली हूँ maggi pizza की रेसिपी। वैसे pizza बनाने में बहुत टाइम लगते हैं, लेकिन आज हम pizza बनाएँगे बहुत ही जल्दी और इस maggi pizza की टेस्ट बहुत ही बढ़िया है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। Maggi pizza बनाने के लिए यहाँ पे मैंने सिक्स पैकेट maggi ली है और पैकेट में से maggi को हम निकाल लेंगे। pizza की साइज़ के अनुसार आपको maggi लेना है। यहाँ पे maggi को अलग से हम निकाल लेंगे और जो मसाला है वो भी हम निकाल लेंगे। pizza की साइज़ छोटा या बड़ा है उसके हिसाब से आपको maggi लेना है। तो यहाँ पे maggi को हमें कुक करना है। पैन में हमने डाल दिया है maggi और इसमें हम डाल देंगे दो कप पानी और फिर यहाँ पे जो maggi का मसाला है वो हम डाल देंगे वन टीस्पून और इसे हम हाई फ्लेम में टू मिनट्स कुक करेंगे। बहुत ज़्यादा पानी का इस्तेमाल ना करें और जो maggi है ना, उसे बहुत ज़्यादा कुक ना करें। तो ऐसे टू मिनट्स आप इसे हाई फ्लेम में छोड़ दें और उसके बाद आपकी maggi बन जाएगी। तो बस इसे हम अच्छे से मिला दिए हैं और ये देखिए maggi जो है ना, वो कुक हो चुकी है, टू मिनट्स हो चुकी है और maggi हमारा अलग अलग हो चुकी है और ये कुक भी हो चुका है। ज़्यादा आप इसे कुक ना करें। तो यहाँ पे maggi को हम निकाल लेंगे। तो बस maggi हमारा तैयार है। अब हम चलते हैं pizza बनाने के लिए। तो यहाँ पे हम माइक्रोवेव में इसे बेक करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक प्लेट ली है और इसमें हम हल्का सा ऑयल लगा लेंगे ताकि क्या होगा, जो pizza है वो चिपकेगा नहीं। तो इस तरीके से लगाने के बाद इसे हम pizza सेट करेंगे। तो जो maggi हमने कुक करके रखी है वो हम डाल देंगे और ऐसे ही इसे अच्छे से हम हर एक साइड maggi को इस तरीके से फैला देंगे और फिर इसमें हम pizza की लुक देंगे। तो अच्छे से हम ऐसे फैला देते हैं और उसके बाद इसमें हम बाकी जो मसाला, सॉस और वेजिटेबल्स है वो हम ऐड करेंगे। तो देखिए अच्छे से हमने इस तरीके से सेट कर दी है। अब मैं इसमें डाल दूंगी सॉस। यहाँ पे maggi की pizza बनाएंगे ना तो हम यहाँ पे टोमेटो सॉस का इस्तेमाल करेंगे। अगर आप चाहे तो pizza सॉस भी इस्तेमाल कर सकते हैं या टोमेटो सॉस भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बस इसमें टोमेटो सॉस हम ऐसे लगाएंगे। टोमेटो सॉस लगाने के बाद फिर इसमें हम डाल देंगे चीज़। आपके पास मोज़रेला चीज़ है तो आप यूज़ करें या नॉर्मल स्लाइस चीज़ है तो भी आप तोड़ के डाल सकते हैं। तो इसके ऊपर हम डाल देंगे maggi मसाला थोड़ा सा, क्योंकि हम maggi pizza बनाएंगे तो maggi का मसाला डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे टोमेटो, कैप्सिकम और हम डाल देंगे ऑनियन। तो यहाँ पे हम थ्री कलर्स के कैप्सिकम यूज़ करेंगे। आपके पास जो भी वेजिटेबल अवेलेबल है या जो आपकी मनपसंद वेजिटेबल है वो आप pizza में यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने थ्री कलर्स कैप्सिकम, साथ में टोमेटो और ऑनियंस, इन सब का इस्तेमाल करेंगे। तो बस इस तरीके से डाल देंगे।
अब इसमें हम डाल देंगे सॉल्ट। तो यहाँ पे हम सॉल्ट इस्तेमाल करेंगे। सॉल्ट डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा सॉल्ट डाल देंगे। सॉल्ट डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे ऑरिगेनो। अगर आपके पास ऑरिगेनो नहीं है तो आप ब्लैक पेपर का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे चिली फ्लेक्स भी हम डाल देंगे। चिली फ्लेक्स सॉस और ऑरिगेनो डालने के बाद फिर से हम इसके ऊपर से डाल देंगे चीज़। तो यहाँ पे हम चीज़ का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा करेंगे और इस maggi की टेस्ट ना बहुत ही बढ़िया होगी। तो यहाँ पे हम मोज़रेला चीज़ इस्तेमाल करेंगे। आपके पास जो चीज़ है वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास स्लाइस चीज़ है तो आप तोड़ के भी डाल सकते हैं, उसमें भी इसका टेस्ट बढ़िया आएगी। तो यहाँ पे चीज़ हमने ऐड कर दी है, आप देख सकते हैं। तो हम इसे बेक करेंगे माइक्रोवेव में सिर्फ 5 मिनट्स के लिए। अगर आप चाहे तो ना कढ़ाई में भी इसे बेक कर सकते हैं। जैसे केक बेक करते हैं उसी तरीके से आप इसे बेक करें। तो ये हमारी Maggi Pizza बनके तैयार है। आप देख सकते हैं 5 मिनट्स बाद ये बेक हो चुका है। बस इसे हमें निकालना है और गर्मा गर्म सर्व करना है। सबको इस Maggi Pizza बहुत ही टेस्टी लगेगी, सबको बहुत पसंद आएगी। आप बस अपने घर में इसे ट्राई करें। माइक्रोवेव की जगह आप इसे कढ़ाई में भी बेक कर सकती है, उसमें भी इतना जल्दी ही बन जाएगी। तो बस आज की हमारी Maggi Pizza बनके रेडी है। आप इसे घर में बनाइए, सबके साथ शेयर करें, सबको बहुत पसंद आएगी। आज की रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें। इजी रेसिपी देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।